हेलो बच्चों, NEET Crash Course चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Dr. Hariom Gangwar और बेटा इस समय हम बात कर रहे थे यहाँ पर द लिविंग वर्ल्ड के बारे में। इस चैप्टर में शुरुआत में मैंने आपको ग्रोथ के बारे में बताया था, रिप्रोडक्शन के बारे में बताया था। आज की वीडियो में हम बात करेंगे METABOLISM और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि इस चैनल पर पूरी NCERT के जितने भी 38 चैप्टर्स हैं बायोलॉजी के, हर एक चैप्टर के हर एक पॉइंट को मैं डिस्कस करूंगा। तो अब डेली बेसिस पर आपको एक वीडियो मिलेगी 5, 10, 15, 20 मिनट की, जहां पर एक पर्टिकुलर टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम METABOLISM के बारे में, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, इंटरेक्शन के बारे में और कॉन्शियसनेस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप देखिए और अपने कॉन्सेप्ट को आप क्लियर करिए, क्योंकि आप जानते होंगे कि नीट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो 100% अब NCERT से पूछे जा रहे हैं। तो इसके लिए NCERT में आपकी डेप्थ बहुत जरूरी है, मतलब इसमें आपकी गहराई बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको हर एक बात समझ में आनी चाहिए, हर एक कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से आपको समझ में आना चाहिए। तो आपके नीट के एग्जाम से पहले ही जितने भी 38 चैप्टर हैं वो यहाँ पर अपलोड कर दिए जाएंगे और ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई इसके लिए पैसा आपको नहीं पे करना है, बस आपको अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी है। आप जानते हैं कि कोरोना पेंडेमिक की वजह से पेरेंट्स को बहुत ज्यादा दिक्कतें हो रही हैं, इसलिए ये सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड की जा रही हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, अपने फ्रेंड्स को भी इस बारे में जरूर बताइए और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की।
METABOLISM. METABOLISM की अगर बात करें तो METABOLISM भी लिविंग का एक कैरेक्टर है। और अगर यहाँ पर हम METABOLISM की बात करें तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं ये सब केमिकल से मिलके बने हुए हैं। जैसे हमारी बॉडी में बहुत सारे केमिकल हैं, वाटर हो गया, प्रोटीन हो गया, कार्बोहाइड्रेट हो गया, न्यूक्लिक एसिड हो गया, फैट हो गया। These molecule are small, big, छोटे बड़े हो सकते हैं, belonging to various classes, size, function etcetera, are constantly being made and change into some other biomolecule. मतलब जो मॉलिक्यूल हैं लगातार बनते और बिगड़ते रहते हैं। जैसे जो ग्लूकोज है ये ग्लाइकोलिसिस से पायरुविक एसिड में बदल जाता है और ग्लाइकोजन से ग्लूकोज बनता रहता है। These conversion are chemical reaction और मेटाबॉलिक रिएक्शन। इन्हीं कन्वर्जन को केमिकल या मेटाबॉलिक रिएक्शन कहते हैं। और हमारी बॉडी के अंदर हज़ारों केमिकल रिएक्शन हर समय चलती रहती हैं और इन्हीं हज़ारों केमिकल रिएक्शन को एक साथ मिला के हम METABOLISM का नाम देते हैं। यानी हमारी बॉडी में हज़ारों केमिकल रिएक्शन सेल के अंदर चल रही हैं और इन सभी रिएक्शन को एक साथ मिला के METABOLISM का नाम दिया जाता है।
तो चाहे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो या मल्टी सेलुलर, सभी में METABOLISM पाई जाती है। All plant, animal, fungi and microbes show METABOLISM. The sum total of all the chemical reaction occurring in our body is METABOLISM. हमारी बॉडी में चलने वाली सभी केमिकल रिएक्शन को हम METABOLISM के नाम से जानते हैं। No non living object show METABOLISM. किसी भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट में METABOLISM नहीं पाई जाती है। हाँ, ये जरूर है कि हम मेटाबॉलिक रिएक्शन को डिमॉन्स्ट्रेट कर सकते हैं बॉडी के बाहर सेल फ्री सिस्टम में। जैसे अगर टेस्ट ट्यूब बेबी प्रोग्राम की बात करें तो वहाँ पर जो स्पर्म और एग के बीच फर्टिलाइजेशन की रिएक्शन है वो बॉडी के बाहर टेस्ट ट्यूब में होती है। अब an isolated metabolic reaction outside the body of organism performed in a test tube, अगर टेस्ट ट्यूब में कोई रिएक्शन कराई जा रही है तो इसे लिविंग कहेंगे या नॉन लिविंग? तो इसका आंसर आप देंगे कि this is neither living nor non living. यानी अगर इन विट्रो कंडीशन में बॉडी के बाहर कोई रिएक्शन कराई जा रही है तो इससे ना तो लिविंग कहा जा सकता है और ना ही नॉन लिविंग कहा जा सकता है। और अगर हम METABOLISM की बात करें तो METABOLISM एक डिफाइनिंग फीचर है सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म का बिना किसी एक्सेप्शन के। यानी अगर कोई लिविंग है तो उसमें METABOLISM जरूर पाई जाएगी। हाँ, लेकिन एक बात ये ध्यान रखनी है कि जो आइसोलेटेड मेटाबॉलिक रिएक्शन है इन विट्रो, यानी जो टेस्ट ट्यूब में हम रिएक्शन करा रहे हैं, these are not living thing but surely living reaction. यानी टेस्ट ट्यूब में होने वाली रिएक्शन को आप लिविंग रिएक्शन कह सकते हैं, लेकिन वो कोई लिविंग थिंग नहीं है। तो इसका मतलब METABOLISM एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। METABOLISM सभी लिविंग में पाई जाती है और किसी भी नॉन लिविंग में METABOLISM नहीं है, इसलिए METABOLISM एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो जाएगी। अब METABOLISM होने के लिए METABOLISM सेल के अंदर चलती है, यानी METABOLISM होने के लिए सेल का होना ज़रूरी है। और इसीलिए अगर हम सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन भी एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। तो अभी तक हमने चार प्रॉपर्टी पढ़ी, growth, reproduction, METABOLISM and cellular organisation. जहाँ पर ग्रोथ और रिप्रोडक्शन नॉन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हैं, जबकि METABOLISM और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हैं। चलिए बेटा प्रॉपर्टी नंबर फाइव पे चलते हैं, that is the consciousness. Consciousness का मतलब चेतना, अपने आसपास की जानकारी। NCERT कहता है कि शायद जो कॉन्शियसनेस है ये सबसे ज़्यादा स्पष्ट और सबसे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रॉपर्टी सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म की, और इस प्रॉपर्टी के द्वारा ऑर्गेनिज्म अपने इन्वायरमेंट के बारे में पता लगा सकता है। अब अगर हम एक छोटे से एग्जाम्पल से समझें, जैसे छुई मुई का एक प्लांट है। छुई मुई के प्लांट को जब आप टच करते हैं तो जो आप टच करते हैं इस टच को हम स्टिमुलस का नाम देते हैं। प्लूरल फॉर्म में स्टिमुलाई आप कह सकते हैं। तो स्टिमुलस कहा।
जब हमने उसे टच किया तो टच इज़ ए स्टिमुलस। अब उसकी पत्तियाँ जो तुरंत मुरझा जाती हैं, दैट इज कॉल्ड रिस्पॉन्स। तो इसका मतलब ये है कि जो छुई मुई का प्लांट है इसे अपने एनवायरनमेंट के बारे में जानकारी है, मतलब उसमें कॉन्शियसनेस है। इसी तरह से अगर कोई हमें टच करता है तो हमें तुरंत पता चल जाता है और हम उसी हिसाब से रिस्पॉन्स करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने किसी को टच किया, तो जब आप किसी को टच करते हैं, किसी पर्सन को, तो टच एक स्टिमुलस है और उसने आपको खींच के एक झापड़ मार दिया, तो दैट इज रिस्पॉन्स। तो यानी टच एक स्टिमुलस है और आपको जो थप्पड़ पड़ा उसका रिस्पॉन्स हो गया। तो इसी तरीके यहाँ पर जो लैंग्वेज वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, लेकिन जो आसान सा एग्जाम्पल मैंने आपको बताया उससे आप इस बात को अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। चलिए और देखते हैं यहाँ पर, जैसे यहाँ पर करें we sense our environment through our sense organ. हमारे पास सेंस ऑर्गन है, आई, ईयर, नोज, ये सब सेंस ऑर्गन है और इनसे अपने इन्वायरमेंट के बारे में हम पता लगा सकते हैं। इसी तरह अगर हम प्लांट की बात करते हैं तो plant respond to external factor like light, water, temperature, other organism, pollutant etcetera. अब पॉल्यूटेंट का केस आप अच्छे से जानते हैं, जैसे लाइकेन की बात करें तो लाइकेन उन एरिया में ग्रो नहीं करते जहाँ पर एस ओ टू का पोल्यूशन होता है। लाइट के बारे में भी आप अच्छी तरीके से जानते हैं, जैसे लाइट का इफेक्ट जो होता है, जैसे बहुत सारे प्लांट आप देखते हैं कि जब लाइट निकलती तो उनके फूल खिलते हैं और शाम को जब सूरज डूबता है लाइट कम हो जाती है तो मुरझा जाते हैं। तो इसका मतलब लाइट का प्रभाव प्लांट के ऊपर पड़ता है और प्लांट को जानकारी है, प्लांट को पता है कि लाइट कब आती है कब नहीं आती है, यानी उनको इस बारे में जानकारी है और अपने आस पड़ोस की जानकारी होना ही कॉन्शियसनेस कहलाता है। अब जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, चाहे वो प्रोकैरियोट हो, यूकैरियोट हो, प्लांट हो, एनिमल हो, सभी को अपने एनवायरनमेंट के बारे में जानकारी है। इसी तरह अगर हम बात करते हैं फोटो पीरियड, फोटो पीरियड मतलब कितनी देर तक लाइट मिलती है ऑर्गेनिज्म को। Affect reproduction in seasonal breeder both plant and animal, ये आपके नीट में पूछा गया है। यानी फोटो पीरियड सीजनल ब्रीडर में रिप्रोडक्शन को प्रभावित करता है। सीजनल ब्रीडर उन्हें कहते हैं जो एक पर्टिकुलर सीजन में रिप्रोड्यूस करते हैं, बच्चे पैदा करते हैं। अब जैसे इसके बारे में फोटो पीरियोडिज्म में डिटेल में आप पढ़ोगे। All organism handle chemical entering their bodies. जैसे हम पानी पीते हैं तो पानी एक टाइप का केमिकल है और हम इसे हैंडल कर सकते हैं, हमें पता है कि ये हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर रहा है। इसी तरह से हम ये कह सकते हैं कि all organism therefore are aware of their surrounding. Her organism, चाहे वो बैक्टीरिया हो, प्रोटोजोआ हो, यूनिसेलुलर हो, मल्टीसेलुलर हो, प्लांट हो, एनिमल हो, सभी को अपने सराउंडिंग की जानकारी है। लेकिन ह्यूमन एक अकेला ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें सेल्फ कॉन्शियसनेस पाई जाती है, यानी स्वचेतना। देखिए कॉन्शियसनेस प्रॉपर्टी सभी ऑर्गेनिज्म में है, लेकिन सेल्फ कॉन्शियसनेस केवल ह्यूमन में है। ह्यूमन को अपनी जानकारी, जैसे आप जानते हैं कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, आपको क्या करना है, लेकिन अब एक प्लांट की, मैंगो प्लांट की बात करें तो उसे नहीं पता है कि उसे क्या करना है, उसके जीवन का लक्ष्य क्या है। गाय की बात करें तो गाय के जीवन का लक्ष्य क्या है? क्या गाय को नीट की तैयारी करनी या उसके जीवन का कोई लक्ष्य है? आपके जीवन का एक लक्ष्य है कि आपको जीवन में एक डॉक्टर बनना है, एक सफलता हासिल करनी है, लोगों का ट्रीटमेंट करना है, या और भी लक्ष्य आपके हो सकते हैं, पैसा कमाने का लक्ष्य हो सकता है, लेकिन आप काम करेंगे तो पैसा तो अपने आप आपको मिलेगा ही। तो कॉन्शियसनेस सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में है बिना किसी एक्सेप्शन के। और मैंने आपको सिखाया कि अगर कोई प्रॉपर्टी सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म में है बिना किसी एक्सेप्शन के, that is called defining property. तो अभी तक तीन डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हमें मिल चुकी हैं, metabolisym, cellular organisation and consciousness. अब बच्चों अगर हम ह्यूमन बीइंग की बात करते हैं तो यहाँ पर लिविंग स्टेट को डिफाइन करना ज़्यादा कठिन हो जाता है। जैसे अगर एक पेशेंट जो कि कोमा में है, हॉस्पिटल में है और उसे मशीन के द्वारा सपोर्ट किया गया है, उसका जो ब्रेन है वो डेड हो चुका है और उसके हार्ट और लंग को हमने मशीन से रिप्लेस कर दिया है, the patient has no self consciousness. Are such patient who never come back to normal life living और नॉन लिविंग? यहाँ पर NCERT ने आपसे सवाल पूछा है कि एक ऐसा पेशेंट जो कोमा में और हमें नहीं पता कि नॉर्मल लाइफ में वापस आएगा या नहीं आएगा, इसे लिविंग कहेंगे या नॉन लिविंग कहेंगे, ये क्वेश्चन मार्क आपके लिए। तो आप बताइए इस पेशेंट को क्या कहेंगे, इसे लिविंग कहा जाए नॉन लिविंग कहा जाए? तो आपका आंसर होगा हम इसे डिफाइन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये जो पर्सन कोमा में इसमें METABOLISM चल रही है, इसका मतलब ये लिविंग है लेकिन कॉन्शियसनेस नहीं, मतलब ये नॉन लिविंग है। तो यहाँ पर हम डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि METABOLISM और कॉन्शियसनेस दोनों डिफाइनिंग फीचर हैं और दोनों डिफाइनिंग फीचर यहाँ पर एक डिफाइनिंग फीचर है दूसरा नहीं, तो हम यहाँ पर इसे डिफाइन नहीं कर सकते। तो आपका आंसर होगा यहाँ पर कि we can not define that person is living और नॉन लिविंग। तो बेटा अभी तक हमने यहाँ पर पांच कैरेक्टर को डिस्कस किया, अब छठे कैरेक्टर की बात करते हैं। छठा जो कैरेक्टर यहाँ पर है ये है इंटरेक्शन। तो इंटरेक्शन का मतलब क्या, पहले इस बारे में हम समझ लेते हैं। इंटरेक्शन का मतलब होता है पारस्परिक संबंध। जैसे हम अपने घर में रहते हैं, हमारे घर में हमारे मम्मी पापा भाई बहन दादा दादी ये सब लोग साथ में मिलके रहते हैं, तो ये एक इंटरेक्शन है हमारे बीच में, और इस इंटरेक्शन के द्वारा हमारी फैमिली का फॉर्मेशन हुआ। तो फैमिली कब बनती है? जब जो मेंबर्स होते हैं वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं। इसी तरह जैसे हम और आप एक आपस में एक इंटरेक्शन बना रहे हैं, जैसे मैं टीचर हूँ आप स्टूडेंट हैं, तो हमारे बीच एक इंटरेक्शन है, एक संबंध है, जिसे आप कह सकते हैं म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप या सिम्बायोटिक रिलेशनशिप का नाम आप दे सकते हैं। तो जो रिलेशन होते हैं उन्हीं को आप इंटरेक्शन सिंपली कह सकते हैं। अब ये इंटरेक्शन आप देखिए कि अगर हम मॉलिक्यूल की बात करते हैं, अगर हम मॉलिक्यूल की बात करें तो मॉलिक्यूल कैसे बने हैं? मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है एटम के इंटरेक्शन से, यानी जो एटम होते हैं उनसे मॉलिक्यूल बनते हैं। जैसे हाइड्रोजन एक एटम है, ऑक्सीजन एक एटम है, और हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम मिलके एक मॉलिक्यूल बनाता है जिसे वाटर कहते हैं। अब मॉलिक्यूल से मिलके मैक्रो मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है। मैक्रो मॉलिक्यूल में जैसे protein, carbohydrate, nucleic acid, lipid. Macro molecule से मिलके सेल का फॉर्मेशन होता है। सेल से टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन बनते हैं, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम बनते हैं और उससे फिर ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर एक हायरार्की आप ये कह सकते हैं कि सेल के इंटरेक्शन से टिश्यू का फॉर्मेशन होता है, टिश्यू के इंटरेक्शन से ऑर्गन का फॉर्मेशन होता है। तो ये जो इंटरेक्शन है ये हर लेवल पे आपको मिलते हैं। अब यहाँ पर आप ये ध्यान दीजिए कि जो सेल और टिश्यू को अगर आप कंपेयर करते हैं इन दोनों को, तो सेल को आप कहेंगे लोअर लेवल और टिश्यू को आप कहेंगे हायर लेवल। अब आप ये भी कह सकते हैं कि लोअर लेवल के इंटरेक्शन से हायर लेवल बनता है, लेकिन हायर लेवल पे कुछ नई प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो लोअर लेवल पे प्रेजेंट नहीं होती हैं। यही यहाँ पर NCERT ने आपको लिख के दिया है कि properties of tissues are not present in the constituent cell but arise as a interaction among the constituent cell. कह रहे हैं कि टिश्यू का फॉर्मेशन सेल के इंटरेक्शन से ही हुआ है, लेकिन टिश्यू में जो प्रॉपर्टी है वो सेल में नहीं पाई जाती हैं। इसी तरह अगर हम बात करें सेलुलर ऑर्गेनेल की बात करें, इनमें जो प्रॉपर्टी होती हैं वो मॉलिक्यूल्स में नहीं पाई जाती, यानी सेल का फॉर्मेशन मैक्रोमोलिक्यूल से हुआ तो सेल में जो प्रॉपर्टी है वो मैक्रोमोलिक्यूल में नहीं पाई जाती हैं, जबकि सेल का फॉर्मेशन मैक्रोमोलिक्यूल के इंटरेक्शन से ही हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल हम लेते हैं कि सेल से मिलकर टिश्यू का फॉर्मेशन होता है। जैसे मसल सेल है और मसल सेल से एक टिश्यू बनता है जिसे मस्कुलर टिश्यू कहा जाता है। अब मस्कुलर टिश्यू में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रॉपर्टी है जो कि सेल में नहीं पाई जाती है। तो इसका मतलब है कि जब लोअर लेवल पे इंटरेक्शन होने से हायर लेवल का फॉर्मेशन होता है तो हायर लेवल पे एक नई प्रॉपर्टी निकल के आती है और इस प्रॉपर्टी को इमर्जेंट प्रॉपर्टी के नाम से जाना जाता है। तो इमर्जेंट प्रॉपर्टी हायर लेवल पे आपको नज़र आती है, ये प्रॉपर्टी लोअर लेवल पे नहीं पाई जाती, जबकि लोअर लेवल से ही हायर लेवल का फॉर्मेशन हुआ है और ये फिनोमिना हर लेवल पर सही है। यानी मैक्रो मॉलिक्यूल से मिलके सेल का फॉर्मेशन होता है, लेकिन सेल में जो प्रॉपर्टी पाई जाएगी वो मैक्रो मॉलिक्यूल में नहीं होगी और सेल में जो प्रॉपर्टी आएगी उसे इमर्जेंट प्रॉपर्टी कहा जाएगा और ये प्रॉपर्टी मैक्रो मॉलिक्यूल लेवल पे नहीं पाई जाएगी। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, मतलब अपना रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, इवॉल्विंग विकसित होते हैं, self regulating interactive system capable of responding to external stimuli. अब यहाँ पर बायोलॉजी की एक दो डेफिनेशन दी गई जो याद करनी। Biology is the story of life on earth, धरती पर जीवन की कहानी को बायोलॉजी कहा जाता है। Biology is the story of evolution of living organism on earth. और एक पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन भी मैंने आपको कराया था 2020 सीरीज में। All living organism present, past and future are linked to one another by the sharing the common genetic material but to varying degree. जितने भी ऑर्गेनिज्म हमारी धरती पर हैं, थे या आगे होंगे, वो सब एक दूसरे से लिंक है कॉमन जेनेटिक मटेरियल के द्वारा, लेकिन वेरिंग डिग्री। अब इसका मतलब समझें, कॉमन जेनेटिक मटेरियल का मतलब होता है डीएनए, यानी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है सबका जेनेटिक मटेरियल डीएनए है, लेकिन वेरिंग डिग्री, वेरिंग डिग्री का मतलब है कि अमाउंट अलग-अलग है। अमाउंट को हम मेज़र कर सकते हैं न्यूक्लियोटाइड के नंबर में या बेस पेयर के नंबर में। आप जानते हैं अलग-अलग स्पीसीज में बेस पेयर का नंबर अलग होता है डीएनए में, तो यानी सभी में जेनेटिक मटेरियल कॉमन तो है और सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म, इस समय धरती पर 17 से 18 लाख जातियां हैं और ये सब एक दूसरे से लिंक है डीएनए के द्वारा, लेकिन सभी में डीएनए का अमाउंट अलग-अलग है, बेस पेयर का नंबर अलग-अलग है।